कमज़ोर दिमाग वाले वेक्ति के 9 लक्षन क्या आप कभी किसी एसी वेक्ति से मिले है जो आसानी से दूसरों से प्रभावित हो जाता है निरने लेने में संगर्ष करता है और जल्दी से अपनी राए बदल लेता है या क्या आप जीवन की चुनवतियों से ब्रह्मित्या अभीभूत महसुस करते हैं और खुद को लगातर अपनी पसंद पर सवाल उठाते हुए पाते हैं इस वीडियो में मैं कमजोर मानसिक्ता के संकेतों पर चर्चा करूंगी ताकि आप इसे पहचाना सीख सके और इसे दूर कर सके और जब की कभी-कभी अपने आ पर धान दिया जाना चाहिए नंबर वन दबाव में जल्दी आ जाना जो दबाव के आगे जूग जाता है वह विचारक नहीं है वे बस एक आसान रस्ता तलाशते हैं उनके पास अक्सर खुद के लिए खड़े होने और आत्ममुल्य की भावना को बनाए रखने के लिए आ और क्योंकि वे इतनी आसानी से दूसरों के भेकावे में आ जाते हैं इसलिए यह उन्हें मेनिपलेट करने के लिए आसानी से टार्गेट बना देते हैं जिससे असाहियता की भावना पैदा हो सकती है और इसका फाइदा उठाया जा सकता है नंबर टू समस्याओ पर ध्यान देना जबकि दिन प्रतिदिन की चिंताओ और चिंताओ में फर्श जाना आसान है समस्याओ पर ध्यान देना निच्चित रूप से ताकत का संखेत नहीं है एक मजबुत दिमाग वाला वेक्ती किसी समस्याओ को देखता है और उसे ठीक करने की कोशिश करता है एक कमजोर दिमाग वाला वेक्ती समस्याओ पर ध्यान केंद्रित करता है और इसे आगे नहीं देख सकता वे इस मुद्दे पर इतने आधिक स्थीर हो जाते है कि वे कुछ और नहीं सोच पाते और वे इस बड़ी समस्या की तस्विर से दूर हो जाते है दुरभागे से यह नेरो फोकोस उन्हें क्रिटिकल और निश्पक्ष रूप से सोचने से रोकता है और अक्सर खराब निरने लेने की और ले जाता है नमबर क्री हर चीज के लिए माफी मांगना क्षमा याचना यह दिखाने का अच्छा तरीका हो सकता है कि आपने जो कुछ गलत किया है उसके लिए आपको खेदे लेकिन हर चीज के लिए माफी मांगना कमजोरी की निशानी है क्योंकि यह आत्मे विश्वास की कमी को दर्शाता है जब कोई हर चीज के लिए माफी मांगता है तो एसा इसलिए है क्योंकि इनसे कियोर और निश्चित महसुस करते है और उनमें आपने या आपने बिलिप्स के लिए खड़े होने का साहस नहीं होता है जिस चीजों के लिए माफी की अवशक्ता नहीं है उनके लिए माफी माँगना भी अप्रूवल आगेन करने के प्रयास के रूप में देखा जा सकता है यह व्यवार विष्टों के लिए हानिकारक हो सकता है क्योंकि हो सकता है कि दूसरे आपको गंभिरता से न ले या आपकी राय का सम्मान न करे नमबर फोर लक्ष के लिए प्रतिबद्ध ना होना लक्षों को निर्धारित करने और प्राप्त करने के लिए आप जो हासिल करने की कोशिश कर रहे है उसके प्रती केंद्रित और प्रतिबद्ध रहने के लिए इच्छा शक्ति और द्रड संकल्प की अवशकता होती है लेकिन कुछ लोगों के लिए यह बेहद मुश्किल हो सकता है जबके कोई वेक्ति किसी लक्ष के प्रती प्रतिबद्ध होने के लिए लगातार स्ट्रगल कर रहा होता है तो यह एक संकेत हो सकता है कि उनके पास कमजोर दिमाग वाला दृष्टिकोन है उनमें द्रड संकल्प की कमी होती है और वे लक्ष प्राप्त करने के साथ आने वाली कड़ी मेहनत से बहुत डर जाते है नती जतन में अकसर शुरू करने से पहले ही हार मान लेते है नमबर फायू बार बार बाहरी प्रामानी करन की मांग करना हम सभी दूसरों द्वारा सरहाना मुल्यवान और सम्मान महसुस करना चाहते है लेकिन जब बाहरी वैलिडेशन की रिक्वायरमेंट बार बार होने लगती है तो यह कमजोरी का संकेत हो सकता है जब कोई वेक्ति दूसरों की राय से अत्याधिक चिंतित होता है और बाहरी वैलिडेशन पर बहुत आधिक निर्भर करता है तो आम तोर पर इसका मतलब यह होता है कि वे अपने लिए निर्ने लेने में असमर्त है या अपने स्वयम के कारिय की जिम्मेदारी लेने में असमर्त है या वेक्तिगत विकास को रोक सकता है और जोखिम लेने या उनके सुविदा क्षेत्र के बारे में कदम उठाने की शमता में बाधा डालता है नमबर 6 हमेशा पीडिक बने रहना आप उस विक्ति को जानते है जो हमेशा शिकायत करता रहता है वो जो आपको अपने चेताउनी के बारे में बताने के लिए इंतेजार नहीं कर सकता लेकिन उनके पास कभी कोई समाधा नहीं होता वे हमेशा इस बारे में बड़बडाते रहते हैं कि कैसे वे इसे प्राप्त नहीं कर सकते और केसे सब कुछ इतना अनुचित नहीं है जो लोग हमेशा खुद को अपनी परिस्तितियों के शिकार के रूप में देखने की प्रवरत्ती रखते हैं वे जल्दी से अभिबूत हो जाते हैं और बेतर परिणाम बनाने के लिए अवशक्य कदम उठाने में असमर्त हो जाते हैं यह लाचारी की सामान्य भावना और उनके जीवन पर शक्ति हिंता की भावना पैदा कर सकता है इर्शा दूसरे वेक्ति के प्रती असंतोष और कड़वाहत की भावना है क्योंकि उनके पास कुछ ऐसा है जो आपके पास नहीं है यह एक ऐसी भावना है जिसे नियंत्रित करना मुश्किल हो सकता है और अगर इसे अनियंत्रित छोड़ दिया जाए तो यह आपके विचारों और कार्य का पुभोग कर सकती है वास्तों में यह व्यक्ति किसी और के पास क्या है पर इतना ध्यान केंद्रित कर सकता है कि वह अपनिक शमता और समान परिणाम प्राप्त करने की शमता के प्रती आंदा हो जाता है अंत में इर्शा से भस्म हो जाना कमजोरी का संकेत है क्योंकि यह विनाशकारी वहवारों को जन्म दे सकता है, वेक्तिगत विकास को डिस्करेज कर सकता है और अपनी क्षमता को बाधित कर सकता है नमबर एट नाराजगी पर कायम रेना जब किसी ने हमारे साथ गलत किया हो, तो चोट और पीडा मेस्यूस करना स्वाब है दिखे लेकिन उस नाराजगी को बनाय रखना और उसे खराब होने न देना स्वास्त नहीं है क्योंकि उसके नकारात्मक परिनाम हो सकते है जब कोई नाराजगी रखता है तो वह खुद को ग्रो और हेल करने का मोका नहीं दे रहा है यह न केवल भावनात्मक रूप से हानिका रखे बल्कि इसे शाररिक स्वास्त परिनाम भी हो सकते है अध्धैनों ने नाराजगी को शाररिक बिमारियों जैसे उच्छ रखत चाप, सरदर्द और यहां तक की कोरोनरी रदरों के बढ़ते जोखिन से जोड़ा है और यह याद रखना भी महतोपूर्ण है कि नाराजगी को बनाए रखना रिटो को नुकसान पहुचा सकता है यदि कोई वेक्ती लगातार कटू है और क्षमा करने को तयार नहीं है तो उसके लिए मीनिंगफुल रिलेशन्शिप बनाना और उसे बनाए रखना कटिन हो सकता है यह आईसोलेशन और लोनली लस की भावना पैदा कर सकता है जो इमोशनल प्लान को और बढ़ा सकता है नमबर नाइन हमेशा रक्षात्मक रहना जब कोई हमेशा रक्षात्मक होता है तो यह एक संके थे कि वे कमज़र दिमाग वाले है सबसे पहले तो ऐसे वेक्ति आलोचना के प्रती अत्यादिक सवेदना शिल होते हैं जब कोई उन्हे प्रगति में लेने के बजाए रचनात्मक प्रतिक्रिया देता है तो वे उत्तेजित या क्रोधित हो सकते हैं इससे पता चल सकता है कि वे वास्तों में सुधार करने के बजाए अपने अहंकार की रख्षा करने के लिए अधिक चिंतित होते हैं दूसरा हमेशा रख्षात्मक रहने वाले लोग अकसर चीजों को विक्तिगत रूप से लेते हैं एसा लगता है कि वे खूद को अलचना से अलग नहीं कर सकते हैं और इसे निश्पक्ष रूप से ले सकते हैं और यह बहुत सारे अनावशक संगर्ष का कारण बन सकता है इसके अलावा एक कमजोर दिमाग वाला वेक्ति आम तोर पर नए विचारों से दूर रहता है के लिए समय निकाले चाहे वह आपका अपना हो या किसी और का आप कमजोर मानसिक्ता के संकेतों को पहुचाने में सक्षम होंगे फिर भी यह याद रखना मुहत्वपूर्ण है कि हर कोई अपनी कमजोरी पर काबू पाने में सक्षम है और सही दृष्टिकोन के साथ कमजोर दिमाग वाला वेक्ति मजबूत दिमाग वाला वेक्ति बन सकता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करे और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करे ताकि हम इसे बनाना जारी रख सके इस तरह के और वीडियो के लिए सब्सक्राइब बटन दबाए और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करना न भूले साथ ही हमारे अन्य वीडियो को भी अवशक के देखे दन्यवाद